हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Reasoning_by_highway_classes पर। तो Reasoning_by_highway_classes पर आज हम आप लोगों के लिए पढ़ाएंगे ghan aur ghanabh पढ़ाएंगे, ठीक है। और ghan aur ghanabh में क्या पढ़ाएंगे, सबसे पहले हम लोग घन पढ़ेंगे और घन के बाद फिर घनाभ पढ़ेंगे, ठीक है, एक एक करके पढ़ेंगे। तो आज अच्छा दिन था, मैंने सोचा आपका जो क्लासेस इस समय ऑफ थी, दरअसल मेरी रनिंग वगैरह लगी हुई है तो इसलिए टाइम नहीं मिल पा रहा है, मैं काफ़ी थक गया था। मैं थक भी जाता हूँ, इस समय भी थक जाता हूँ, तो फिर उतनी ताकत बचती नहीं है, क्योंकि मैं जो भी पढ़ाऊँगा फिर आपको अच्छे से ही पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और ये बीस बीस पंद्रह पंद्रह मिनट के लेक्चर होंगे, लेकिन आप इस लेक्चर से बहुत कुछ सीखने को पाएंगे, ठीक है। आप देखते रहना, आप अपने अच्छे अच्छे से नोट्स मेंटेन करना है, आपको अच्छे ट्रिक के साथ, अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ हमको बताएंगे। जो आपको Reasoning है ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ, अगर आप पूछोगे किस एग्जाम के लिए है, तो ये आप वन डे एग्जाम, जो चैप्टर आपके आ रहे हो, जैसे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, जैसे ग्रुप डी का देना है, N T P C two, C B T two का देना है, या किसी अदर एग्जाम में देना है, पुलिस में देना है, तो आप उसमें ये चेक कर लो केवल कि ये चैप्टर आता है कि नहीं आता है। अगर वो चैप्टर आ रहा है तो आप उसको ज़रूर पढ़िए हमसे, ठीक है। अच्छा, फिर एक और चीज़ है, आप सभी लोगों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी लोगों का जो ये नव वर्ष है, आप इसमें एक टारगेट निश्चित करें और उस टारगेट को पाने की कोशिश करें और अच्छे से अच्छे कर्म करने का प्रयास करें। हालांकि व्यक्ति जो है गलती करता रहता है और सीखता रहता है, तो आप ऐसा कोई काम ना करें जिससे किसी को हर्ट हो। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज हम लोग घन पढ़ेंगे। तो देखो, जो घन होता है वो आपने देखा होगा कि आ, कहते हैं कि जैसे आपने लूडो खेला होगा, तो लूडो में क्या होता है, एक पासा होता है। तो इस तरीके से ही पासा होता है, आप ये कटा नहीं होता है, ये कटा हुआ नहीं है, ये बिल्कुल पासा बिल्कुल स्लेट होता है, तो उस पर नंबर पड़े होते हैं। तो मैंने लिख दिया है कि ghan aur ghanabh में अंतर क्या है। सबसे पहले अगर हम ये डिफरेंस समझ लें तो घन में क्या होता है, प्रत्येक भुजा बराबर होती है। मतलब अगर ये भुजा ए है तो दूसरी भी ए होगी और तीसरी भी ए होगी, ये है घन। लेकिन अगर बात कर लें घनाभ की, तो इसकी एक भुजा ए होगी, दूसरी बी होगी और तीसरी सी होगी। मतलब सारी भुजाएं अलग-अलग होंगी। इसको हम ए बी सी ना मानकर हम लोग एल बी एच मान लेते हैं, ठीक है, जब हम लोग घनाभ पढ़ते हैं। वैसे तो ये Reasoning में हम लोग पढ़ रहे हैं, और ghan aur ghanabh आपके मेंसुरेशन में भी होते हैं, थ्री डी आयतन में भी होता है, तो वहाँ पर जब हम लोग पढ़ते हैं मैथ में। आप अगर आप मैथ अच्छी करना चाहते हैं, आप हमारा Reasoning जो Highway classes चैनल है उस पर हम लोग मैथ डिस्कस करते हैं, ठीक। तो चलिए देखिए, सबसे पहले क्या सीख लेते हैं, पहले हम लोग सीख लेते हैं कि एक घन में क्या होता है। तो एक घन में क्या होता है, एक घन में आठ कोने होते हैं। ये आपको रट के रखना है अच्छे से, क्योंकि यहाँ से भी सीधे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एक घन में क्या होता है। तो एक घन में आठ कोने होते हैं। कितने कोने होते हैं? आठ। ये आपको समझ लेना है, ठीक।
फिर देखिए, और एक घन में किनारे कितने होते हैं? बारह किनारे होते हैं, ये बारह किनारे होते हैं। और सतह कितनी होती है? छह सतह होती है। अब आप आइए हम उसको इसको दिखाते हैं। तो देखो ये है कोना, एक ये कोना है, एक ये कोना है, और एक ये कोना है, और एक ये कोना है, एक ये है और एक ये। अगर आप इसको गिनने का प्रयास करोगे तो ये सात ही निकलेंगे। देखो एक दो तीन चार पाँच छः और एक सात। एक कोना कहाँ? एक कोना बिल्कुल उधर है, पेज के पीछे नहीं है। मतलब इस डायग्राम जो पेज पे हमने डायग्राम बनाया है इस पे आप सात ही कोने देख पाएंगे, एक आपने जो बनाया हुआ है, क्योंकि एक छिपा रहेगा। अच्छा, बारह किनारे होते हैं, तो किनारे देखिए एक दो तीन चार, ये किनारे होते हैं। तो अगर ये चार हैं तो इधर एक पाँच छः सात आठ नौ और तीन कहाँ? तीन इसके पीछे छिपे हुए हैं। तो टोटल कितने होते हैं? बारह। फलक कितने होते हैं? छः। तो देखो एक ये वाला फलक, एक ये वाला फलक, एक ये वाला फलक, मतलब एक बार में आप तीन ही फलक देख सकते हो। तो तीन कहाँ है? तीन इसके फलक पीछे छिपे हैं। आप इनको फलक कह लीजिए या सतह कह लीजिए, एक ही बात है। और अगर ये याद हो गए तो फार्मूला भी याद करने में आपको आसानी होगी, क्योंकि इस चैप्टर को हम लोग फार्मूले पर ही लगाते हैं अच्छी तरीके से, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं आपसे क्वेश्चन कैसे बना जाएगा। यहाँ से आपने क्वेश्चन क्लियर कर लिया, आठ कोने होते हैं, बारह किनारे होते हैं, छह फलक होते हैं, ये आप क्लियर कर लीजिए। अब हम मान मान के चलते हैं कि आपके पास, अब हम लोग मान चलते हैं कि आपके पास कितने, यहाँ पर एक घन है और जिसकी एक बड़ी भुजा है, इस बड़ी जो घन है इसकी एक बड़ी भुजा है और वो मान लेते हैं हम छः सेंटीमीटर है। कितने? छः सेंटीमीटर है। ये एक बड़ी भुजा है, मतलब एक घन की बड़ी वाली भुजा छः सेंटीमीटर है। सबसे बड़ी भुजा कितनी? छः सेंटीमीटर हमने मान ली। अगर ये छः है तो इधर भी छः ही होगी, है ना। कहीं भी आप मापोगे तो छः छः ही निकलेगी। ये भी छः, ये भी छः, ये छः, सब छः छः होंगे। और इसको हमने क्या किया, दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया। देखो ये दो सेंटीमीटर का, ये भी दो सेंटीमीटर, ये भी दो सेंटीमीटर, यानी कि दो सेंटीमीटर के हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है। अब आपसे प्रश्न बनेगा, बताओ ऐसे कितने घन हैं जिनकी तीन सतह रंगीन है, दो सतह रंगीन है, एक सतह रंगीन है या जीरो सतह रंगीन है और कुल घनों की संख्या। ये बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अब इनका आंसर हम लोग कैसे करेंगे? सबसे पहली बात, इस घन को हमने रेड कलर से रंगा हुआ है, यानी कि पूरा का पूरा जो घन है वो हमने इसके ऊपर रेड कलर चला दिया है, पूरा रेड है। ये देखिए पूरा हमने रेड कलर कर दिया है चारों तरफ, ये रेड कलर से हमने कर दिया है। अब आप देखिए छह तरफ होता है, मतलब छह सतह होती हैं, छह की छह हमने रेड कलर से कर दी हैं। अब आपसे क्वेश्चन कैसे बनेगा, देखो पहले हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा बेसिक समझ रहे हैं और फिर इस क्वेश्चन को बहुत जल्दी से समझ लेंगे। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात कर लें कि ऐसे कितने घन होंगे जिनकी तीन सतह रंगीन होंगे, तो देखो इस घन को आप अगर आप सही से देखोगे तो आपको तीन सतह रंगीन कहाँ पे मिलेंगी, तीन सतह रंगीन इसकी मिलेंगी। ये भी रेड होगा, ये भी रेड होगा, ये भी रेड होगा, मतलब ये वाला जो कोने का घन है ये आपको तीन सतह रंगीन देगा। कोने वाला जो घन है वो तीन सतह रंगीन देगा। अगर आप इसकी घन की बात करोगे तो इसमें तो दो ही सतह रंगीन होंगी, एक तो ये रेड होगा, ये रेड होगा, बाकी तो इसके छह अंदर हैं और फिर ये कोना आ जाएगा, तो इसकी तीन, दो ये दिख रही हैं, इधर बाकी छिपी हुई हैं भुजाएं सतह, ठीक है। और अगर बीच वाले की बात करोगे तो सिर्फ एक ही सतह रंगी होगी। तो अब हमारे से क्वेश्चन क्या है वो हम लोग देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले पूछा जाएगा ऐसे कितने घन हैं जिनकी तीन सतह रंगीन है। अच्छा एक क्वेश्चन यहाँ पर और समझ लीजिए, यानी कि एक घन में यहाँ पर हम लोग ध्यान करके लिख लेंगे नोट्स बना के कि तीन से ज़्यादा, तीन से ज़्यादा, तीन से ज़्यादा सतह रंगीन नहीं होंगी, तीन से ज़्यादा सतह रंगीन नहीं होंगी, ये आप ध्यान रखेंगे। एक घन में तीन सतह से ज़्यादा रंगीन सतह नहीं होंगी, ये आप ध्यान रखेंगे। ओके, फिर देखिए ऐसे कितने घन हैं जिनकी तीन सतह रंगीन है, तो देखो यहाँ पर कोने पर है, एक कोने पर एक है, अभी आपको सिखाया कितने कोने होते हैं आठ, तो इनकी संख्या फिक्स होती है, इसमें कुछ नहीं करना है, इनकी संख्या फिक्स है, यानी कि तीन सतह रंगीन है, ऐसे कितने घन होंगे आठ, एक कोने पर एक और कोने कितने होते हैं आठ, तो यहाँ पर तीन सतह रंगीन घनों की संख्या कितनी हो जाएगी आठ। अब देखो दो सतह रंगीन, अगर आपको दो सतह रंगीन घनों की संख्या निकालनी है तो आप देखिए कैसे, देखिए दो सतह रंगीन कहाँ पर हैं, यहाँ पर हैं, ये देखिए ये ये आर और ये आर लिखा हुआ है, इसकी दो सतह रंगीन है। और ये घन है कहाँ पर, ये घन है, ये घन है कहाँ पर है, ये घन है, देखिए इसको कहते हैं किनारा, ये किनारे पर स्थित है, तो एक किनारे पर एक, किनारे कितने बारह, तो यहाँ पर कितने हो जाएंगे दो सतह रंगीन वाले बारह। अब एक सतह रंगीन वाले ध्यान रखिए, एक सतह रंगीन है कहाँ पर, ये ये वाला है, ये घन, यानी कि ये केंद्र में है, इसको सतह कहते हैं, ये पूरी एक सतह पर एक ही है और सतह कितनी है छः, तो इसीलिए टोटल यहाँ पर एक सतह रंगीन घनों की संख्या कितनी हो जाएगी छः हो जाएगी, ठीक है। अब आपसे पूछा जा रहा जीरो सतह है, यानी कि जीरो सतह रंगीन घन कितने हैं, यानी कि जिसका एक भी सतह रंगीन ना हो ऐसे घन कितने हैं। तो ऐसे घन कैसे निकाल पाओगे, पहले आप कुल घनों की संख्या निकालो, कुल घनों की संख्या देखिए कैसे निकालेंगे। तो देखिए पहले ऊपर वाली परत देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक उसमें नौ है तो हैं ही कितने में कटा, एक ये कटा, एक ये कटा, एक ये कटा, तो टोटल घनों की संख्या कितनी हो गई सत्ताईस, टोटल घनों की संख्या सत्ताईस हो गई। अब देखिए यहाँ पर आठ और बारह, बीस और छः छब्बीस, तो ये जीरो सतह वाला कितना बचा एक, तो ये देखो ये एक सतह रंगीन वाला है, मतलब जीरो सतह रंगीन वाला है, मतलब इसकी कोई भी सतह रंगीन नहीं है। अब आप ध्यान समझते रहना, लास्ट तक बने रहना, काफ़ी इसमें कंफ्यूजन, मतलब कंफ्यूजन तो नहीं रहेगा लास्ट में जब आप कॉन्सेप्ट सीख लेंगे, ठीक है। देखो सबसे पहले देखिए ऐसे कितने घन हैं जिनकी तीन सतह रंगीन है, ये आंसर फिक्स होता है, हमेशा फिक्स है, इसमें नहीं बदलेगा, ये फिक्स है, ठीक। अच्छा ये लोग बन लेंगे, दो सतह रंगीन घन संख्या निकालनी है। अभी तो हमने ये डायग्राम बनाया है, जब डायग्राम नहीं बनेगा तो इसका एक फॉर्मूला लगता है, उस फॉर्मूले का नाम है बारह एन माइनस दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर भी लिख दीजिए आप एन माइनस दो और यहाँ पर भी लिख दीजिए एन माइनस दो, ये तीनों में लिख दीजिए। यहाँ पर घात एक होती है, यहाँ पर घात दो, यहाँ पर घात तीन, यहाँ बारह लिखेंगे, यहाँ छह लिखेंगे, यहाँ बिल्कुल नहीं लिखेंगे, मतलब ये तीन फार्मूले निकालने हैं। और कुल घनों की संख्या कैसे निकलती है, इसका एक फार्मूला है जिसका नाम है एन क्यूब। क्या है? N cube. आप इसको रट के रखेंगे संभल के। तो देखो सबसे पहले आप एन माइनस दो हम आपको बताएंगे, आप देखिए दो सतह रंगीन घनों की संख्या कोई पूछेगा तो हम लोग बताएंगे बारह एन माइनस दो, एक सतह रंगीन घनों की संख्या छः एन माइनस दो का होल स्क्वायर, जीरो सतह रंगीन घनों की संख्या एन माइनस दो का होल क्यूब और कुल घनों की संख्या एन क्यूब। तो देखिए अब आप समझेंगे ये एन कैसे निकलेगा। एन तो हम आपको बता देते हैं एन कैसे निकलता है, तो ध्यान से समझे। तो एन बराबर क्या होता है, एन बराबर ध्यान से समझिए, एन बराबर होता है बड़े घन की भुजा, बड़े घन की भुजा बटा छोटे घन की भुजा, यानी कि बड़े घन की भुजा बटे छोटे घन की भुजा, यहां से एन निकलेगा। अब देखिए अब हम आपको एन निकाल के दिखाते हैं, एन बराबर कितना हो जाएगा, देखो यहाँ बड़ा घन कितना था छः, इसकी भुजा कितनी थी छः सेंटीमीटर, तो हम लोग लिखेंगे छः, और छोटे घन छोटे घन की भुजा कितनी है दो, तो यहाँ पर लिखेंगे दो, तो दो से भाग कर देंगे तो एन का मान कितना आ जाएगा तीन। जब एन का मान तीन आ गया, अब देखो आपसे पूछे कुल घनों की संख्या कितनी है, तो देखो तीन का क्यूब करना है क्योंकि कुल घनों की संख्या कितनी है तीन, तो तीन का क्यूब कितना होता है, तीन का क्यूब होता है तीन तिया नौ मत कर देना, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, ठीक है। अब देखो आठ घनों की संख्या ये तो फिक्स है, अब दो सतह रंगीन घनों की संख्या कैसे निकालोगे, एन में से दो घटाकर, यानी कि एन का मान कितना है तीन, तीन में से दो जाएगा बचेगा एक, तो बारह एक कम बारह, इसलिए यहाँ पर दो सतह रंगीन घनों की संख्या बारह है। अब एक सतह रंगीन घनों की संख्या कैसे निकालोगे, ये निकालेंगे छः एन माइनस दो का होल स्क्वायर, तो तीन में से दो घटाएगा बचा एक, एक का वर्ग एक होता है और छः एक कम छः, जीरो सतह रंगीन यानी कि एन माइनस दो का होल क्यूब करना है, तो तीन में से दो जाएगा एक, एक का क्यूब कितना होता है एक ही होता है। तो ये इस तरीके से निकाला जाता है, ना कि डायग्राम बना के। तो डायग्राम बना के हम लोग सॉल्व नहीं कर पाएंगे, करेंगे बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि अभी यहाँ पर जो है छः सेंटीमीटर की जगह पर दस बारह पंद्रह भी आएगा तो और दो दो तीन तीन में कटवाएगा तो फिर हम लोग नहीं काट पाएंगे, क्योंकि इस डायग्राम को बनाने में ही बहुत समय जाएगा। तो हम लोगों को डायग्राम नहीं बनाना है, बस इस पर जो कॉन्सेप्ट हमने बताया है कि तीन सतह रंगीन घनों की संख्या आठ ये फिक्स होती है, दो सतह रंगीन घनों की संख्या बारह बारह एन माइनस दो और एक सतह रंगीन घनों की संख्या छः एन माइनस दो और जीरो सतह एन माइनस दो का होल क्यूब। अब हम आपको बता देते हैं ये एन माइनस दो क्यों हुआ, क्योंकि देखिए अच्छा आठ तो फिक्स हैं, एन माइनस दो यानी कि बारह क्यों आए और एन माइनस दो क्यों आए। अब देखो यहाँ पर एन अगर आपको दो सतह रंगीन सतह, दो सतह रंगीन घनों की संख्या निकालनी है तो ये कहाँ पर मिलेगा, ये मध्य में मिल, यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर ये वाला। और इसके लिए हमको ये वाला और ये वाला घटाना पड़ेगा, दो घन घटाने पड़ेंगे, एक इधर एक इधर, इसीलिए इसमें तो दो घटा। और बारह से क्यों हुआ, क्योंकि बारह किनारे होते हैं, क्योंकि हर एक किनारे पर दो सतह रंगीन वाले, यानी कि दो सतह रंगीन वाले घन मिलेंगे कहाँ, वो सिर्फ किनारे पर मिलेंगे। तो किनारे कितने होते हैं, बारह, इसलिए बारह से गुणा हो गई। अब यहाँ पर एक सतह रंगीन वाले घन कहाँ है, ये यहाँ पर है, ये बीच में, तो इसमें से दो क्यों घटा, क्योंकि इसमें से दो इसलिए घटा क्योंकि इधर भी एक है, इधर भी एक है, इधर भी एक है, इधर भी एक है, इधर सब जगह एक एक, तो एक एक इसमें से घटाना पड़ता है। तो एक एक इधर घटाओगे, एक उधर घटाओगे, दो घटाओगे, ठीक है। तो और छः इसलिए गुणा हुई क्योंकि इसमें छः सतह हैं। और सेम यही चीज़ एन माइनस दो का होल क्यूब रखेंगे यहाँ पर, ये चीज़ ध्यान रखना, कुल घनों की संख्या एन क्यूब। और एन कैसे निकालेंगे, बड़े घन की भुजा बटे छोटे घन की भुजा। इसके हमारे पास आपके लिए क्वेश्चन भी हैं, तो आप यहाँ पर डरना नहीं है, हम आपको यहाँ पर क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कराएंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक दो चार बातें और ध्यान रखो, इनको हम लोग कहते हैं शीर्ष घन, ध्यान दें, इनको हम लोग क्या कहते हैं, इनको कहते हैं शीर्ष घन। ये आपको नोट में लिखना है, इनको शीर्ष घन कहते हैं और इनको कहते हैं मध्य घन, मध्य घन, ये आपको ध्यान में रखना है। और इनको कहते हैं केंद्रीय घन, इनको क्या कहते हो, केंद्रीय घन कहते हैं, यहाँ लिख देते हैं केंद्रीय घन। और ये बिल्कुल अंदर पाया जाता है, इसीलिए इसकी कोई सतह नहीं रंगी होती है, इसको कहते हैं अंतःकेंद्रीय, अंतःकेंद्रीय, या इसको ऐसे भी कह सकते हैं रंगहीन, क्योंकि ये घन रंगा नहीं है, एक भी सतह नहीं रंगी है, क्योंकि जीरो सतह रंगीन का मतलब क्या है, रंगहीन। ये घन कैसा है, रंगहीन घन है, ठीक है। देखो बाकी जैसे जो यहाँ पर ये है, थोड़ा सा हम लिख देते हैं क्योंकि लिखने में आपको टाइम बच जाएगा, है ना। ऐसा मत समझना गुरुजी वहाँ देख के ऐसा कर रहे हैं, नहीं भाई मुझे पढ़ाते हुए काफ़ी साल हो गए हैं, तीन से चार साल हो गए हैं, तो आप इसमें डरने की जरूरत नहीं है। मैं जो पढ़ाऊँगा वो ऑथेंटिक होगा और उसमें कोई एरर नहीं होगी। और आप किसी भी एग्जाम में जाइए, कर दीजिए जाके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। आपको सभी लोगों को पता है, जो मैंने यूपीएसआई का पेपर दिया उसमें मेरे रीजनिंग में अड़तीस सही हैं, ठीक है। दो तो एक दो ऊपर नीचे हो ही जाता है कभी कभार, ठीक है, तो उसमें चिंता करने वाली बात नहीं है। मैथ में भी मेरे अड़तीस सही हैं चालीस में, ठीक है, तो उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं तीन चार साल से पढ़ा रहा हूँ और काफ़ी चीज़ें जो है जीएस है और हिंदी है, काफ़ी चीज़ें बाकी जैसे काफ़ी टीचर रहते हैं तो उनका भी मैं सुनते रहता हूँ, तो मुझे काफ़ी इसमें एक्सपीरियंस है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आप सही हाथों में आए हैं। मेन चीज़ ये भी आपको रहना होता है आप किससे पढ़ रहे हो। तो अभी आप जब हमारे कॉन्सेप्ट मैच करोगे तो आपको किसी भी एग्जाम में जब आप दोगे जाके तो उसमें डरने की ज़रूरत नहीं होगी, आप एकदम से लगा के आओगे अच्छे तरीके से और कोई गलती नहीं होगी, ठीक है।
ओके, तो चलिए अब हम आप लोगों को ये भी समझा देते हैं कि कैसे क्वेश्चन बनेगा। आपसे क्वेश्चन कैसे बनेगा, वहाँ से ये पूछ सकता है तीन सतह रंगीन की जगह पे वो कह सकता है शीर्ष घन बताओ, तो शीर्ष घन आठ होंगे। मध्य घन क्या होते हैं, जो दो सतह रंगीन घन है उनको मध्य घन कहते हैं। केंद्रीय घन क्या होते हैं, जो एक सतह रंगीन है वो केंद्रीय घन। केंद्रीय घन क्यों कह रहे हो, क्योंकि ये केंद्र में पाए जाते हैं। ये क्या है, केंद्र है, ये चारों तरफ का ये केंद्र है, तो इसीलिए इसका नाम केंद्रीय। अंतःकेंद्रीय इसलिए क्योंकि ये ना ऊपर नहीं दिखता है, ये बिल्कुल अंदर होगा घन में, वो सिर्फ एक ही है, ठीक है, इसलिए इसका नाम अंतःकेंद्रीय पड़ गया। ओके, तो चलिए अब हम लोग आप लोगों के लिए प्रैक्टिस कराते हैं, जो इसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस है। आपको क्या करना है, ये बिल्कुल रट लेना है, तीन ही फार्मूले मेन चीज है यहाँ पर, और एन क्यूब कुल घन, और एन कैसे निकालोगे, बड़े घन की भुजा बटे छोटे घन की भुजा। ओके, चलो देखते हैं। यह है एक 12 सेंटीमीटर के रंगे हुए घन को 3 सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब बनने वाले कुल घनों की संख्या बताइए। अच्छा, कुल घन पूछे गए तो कुल घन क्या होता है, कुल घन होता है एन क्यूब, यानी कि एन का क्यूब होता है, ठीक है, ये हमसे पूछा गया है। अच्छा, एन कैसे निकलेगा, एन निकलेगा बड़े घन की भुजा बटे छोटे घन की भुजा। बड़े घन की भुजा कितनी है, बारह, छोटे घन की भुजा कितनी है, तीन, तो तीन से काट देंगे तो चार आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, एन का मान कितना आ गया, चार, तो एन बराबर कितना आ गया, चार। तो हम लोग चार का क्यूब कर लेंगे, तो चार का क्यूब कितना होता है, चार चौकू सोलह चौकू चौंसठ, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। ये ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, तो आपको उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन, एक बारह सेंटीमीटर के रंगे हुए घन को चार सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब कुल ऐसे छोटे छोटे घन बनेंगे जिनकी केवल, तो यहाँ से देखो हमने तीन चार पांच क्वेश्चन पूछ लिए हैं एक ही बार में, तो आप ज़्यादा लिखना ना पड़े। तो एक बारह सेंटीमीटर के रंगे हुए घन को चार सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा गया है, तब ऐसे कितने घन बनेंगे जिनकी तीन सतह रंगीन होगी। तो देखो तीन सतह रंगीन की ये आंसर फिक्स है, क्योंकि इसका राइट आंसर आठ हो जाएगा, क्योंकि इसमें आपको कुछ सोचना नहीं होता है, तीन सतह वाले का आंसर फिक्स है, ये आठ हो गया। दो सतह रंगीन है, तो दो सतह रंगीन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दो सतह रंगीन के लिए आपको फार्मूला लगाना पड़ेगा, कौन सा, वो लगाना पड़ेगा बारह एन माइनस दो, और एक सतह, एक सतह रंगीन है, इसके लिए कौन सा फार्मूला लगाना पड़ेगा, छः एन माइनस दो का होल स्क्वायर। ऐसे घनों की संख्या कितनी होगी जो रंगहीन होंगे, यानी कि रंगहीन जिनकी एक भी सतह रंगीन नहीं है, उसके लिए फार्मूला लगाना पड़ेगा एन माइनस दो का होल क्यूब। और कुल घनों की संख्या क्या होती है, एन क्यूब, यानी कि सबसे पहले हमको एन निकालना पड़ेगा। तो एन कैसे निकलेगा, एन निकलेगा बड़े घन की भुजा बटे छोटे घन। बड़ा घन कितना है बारह, छोटा घन कितना है चार, तो काट देंगे चार तीन बारह, तो एन का मान तीन आ गया, यहाँ रखेंगे तो बारह और तीन माइनस दो, तीन में से दो जाएगा एक, यानी कि बारह एकम बारह, तो यहाँ राइट आंसर बारह है। तो यहाँ छः और एन यानी कि एन तीन में से दो जाएगा एक का स्क्वायर करेंगे तो तीन में से दो जाएगा एक, एक का वर्ग कितना होता है एक, और छः कम छः हो जाएगा तो यहाँ छः हो जाएगा। ऐसे घनों की संख्या कितनी जो रंगीन है, यानी कि एन, एन का मान कितना है तीन, तीन में से दो जाएगा और क्यूब करेंगे तो तीन में से दो जाएगा एक, और एक का क्यूब कितना होता है एक होता है, इसीलिए राइट आंसर इसका कितना है एक है। कुल घनों की संख्या तो एन का मान कितना आ गया तीन, तो तीन तीन होती है सत्ताईस, यानी कि कुल घन कितने हो गए सत्ताईस। आइए हम इसको कुल घन गिना भी देते हैं आपको। देखो आठ ये और बारह ये, आठ और बारह कितने हो गए बीस, और छः सत्ताईस और एक, सॉरी आठ और बारह बीस और छः छब्बीस और एक सत्ताईस, तो कुल घन कितने हो गए सत्ताईस हो गए। यहाँ से भी वेरिफिकेशन मिल गया है, ठीक है। तो उम्मीद है यहाँ पर समझ आया होगा। चलिए अब एक टाइप और बनता है इसी में जो हमने पढ़ाया उसी का दूसरा टाइप है, मतलब क्वेश्चन यही है। देखिए ये क्वेश्चन है, आपको हम दिखा देते हैं क्वेश्चन क्या है, ठीक है। क्वेश्चन दिख गया होगा। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है एक घन की सभी सतहों को पीले रंग से रंगा गया है तथा 27 बराबर घनों में काट दिया गया है, ऐसे घन कितने होंगे जिनकी केवल दो सतह रंगीन होगी। तो दो सतह के लिए ये वाला फॉर्मूला लगेगा, दो सतह के लिए, ठीक है। तो इसके पहले हमको यन निकालना पड़ेगा। अच्छा यन के लिए आपको बड़े घन की भुजा बटे छोटे घन की भुजा, तो यहाँ बड़ा भी घन नहीं दिया गया और छोटा भी घन नहीं दिया गया, तो फिर ये 27 क्या है, ये क्वेश्चन में पहचानने का तरीका है, ये 27 क्या है। तो 27 बराबर घनों में काटा गया, मतलब कुल घन दिए गए आपको 27, और कुल घन निकालते हैं कैसे, एन क्यूब, यानी कि आपको मान दिया गया है एन क्यूब बराबर 27। अगर एन क्यूब बराबर 27 तो एन बराबर 3, क्योंकि तीन तीन होती है 27 होता है। अब एन का मान आ गया। अब आप कोई भी क्वेश्चन पूछो, पूछा गया दो सतह रंगीन, तो हम लोग आएंगे बारह एन माइनस दो, तो भाई एन का मान तीन है तो तीन में से दो गया एक, तो बारह एक कम बारह, यहाँ राइट आंसर कितना हो जाएगा बारह। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि इसमें फार्मूला कौन सा लगा है बारह एन माइनस दो, और एन का मान तीन है, तीन में से दो जलाएंगे एक, और बारह एक कम बारह, ठीक है, समझ पाए। चलिए एक क्वेश्चन और है, इसी पर बेस्ड है, उस क्वेश्चन को हम लोग सीखेंगे, इसी पर बेस्ड है। तो देखिए क्वेश्चन है कि एक घन की सभी सतहों को लाल रंग से रंगी जाती है और इसे बराबर एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बराबर छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, यानी कि एन क्यूब बराबर आपको एन क्यूब बराबर आपको 125 दे दिया गया, इसमें कोई डरने की बात नहीं है। तो एन बराबर कितना आ जाएगा पाँच आ जाएगा यहाँ से, क्योंकि टोटल घनों की संख्या दी गई थी। अब आपसे क्या पूछ रहे हैं, ऐसे कितने घन हैं जिनकी केवल तीन सतह रंगीन है, तो इसके लिए तो हमें कुछ चाहिए नहीं, इसके लिए तो हमारा राइट आंसर आठ है, इसमें कुछ नहीं करना है। ऐसे कितने घन हैं जिनकी एक सतह रंगीन है, अब एक सतह रंगीन वाले के लिए फॉर्मूला क्या है सिक्स एन माइनस दो का होल स्क्वायर, और दो सतह रंगीन वाले के लिए फॉर्मूला क्या है बारह एन माइनस दो, और ऐसे कितने घन हैं किसी भी सतह को नहीं रंगा गया, तो उसके लिए फॉर्मूला है एन माइनस दो का whole cube. तो ठीक है, हम लोग यहाँ वैल्यू रखते हैं, एन का मान कितना, पहले हम लोग लिखेंगे छः गुना एन का मान कितना है पाँच, तो पाँच माइनस दो का स्क्वायर, तो यहाँ पर आ जाएगा छः गुना, तो पाँच में से दो जाएगा तीन और तीन का वर्ग होता है नौ, तो यहाँ हो जाएगा नौ छाक चौवन। कितना आंसर आ जाएगा इसका, चौवन। दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं इसका राइट आंसर है चौवन। ठीक, अब देखिए यहाँ पर गुणा करते हैं तो यहाँ है बारह, तो यन, यन का मान कितना है पाँच, पाँच में से दो जाएगा तीन, तो बारह तीन कितना हो जाएगा छत्तीस, इसका राइट आंसर है छत्तीस। किसी भी सतह को नहीं रंगा गया है तो इसके लिए हम लोग यन का मान कितना है पाँच, पाँच में से दो घटाएंगे और cube करेंगे, तो पाँच में से दो गया तीन और तीन का cube, तो तीन का cube कितना होता है सत्ताईस, तो यहाँ सत्ताईस एंटर। अब देखो अगर आप इसको डायग्राम बनाओगे तो सोचो क्या चौवन और छब्बीस और सत्ताईस इतनी जल्दी कर सकते हो? नहीं कर सकते हो, तो फिर टाइम लगेगा और टाइम नहीं लगना है हमारे लोगों को। ठीक है, तो ये थे आपके घन से रिलेटेड पहला टाइप, बहुत सिंपल टाइप था इसमें घन में, और जो भी अच्छे से अच्छे और सवाल बन सकते हैं वो हम आपके साथ जरूर डिस्कस करेंगे। बने रहिए, अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लिए reasoning by highway classes channel को। मेरा नाम है अतुल सिंह और हम आपको रीजनिंग पढ़ाएंगे A to Z. Okay, thank you.